तो टॉपी मिया है, Magnetic Resonance Energy, इसमें क्या है, Magnetics में है, ठीक है, तो Magnetic, Magnetic Field जेनरेट करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, कोई इलेक्रिक चार्ज होना चाहिए, कोई भी, इलेक्रिक चार्ज होना चाहिए, जो क्या जेनरेट करेगा, इलेक्रिक फील्ड जेनरेट करेगा, ठीक है, जो क्या जेनरेट करेगा, इलेक्रिक फील्ड जेनरेट करेगा, अब इलेक्रिक फील्ड जेनरेट होना चाहिए, क्या आएगा वहाँ पर, Magnetic Field Generate होगा ठीक है? यह क्या है इसका? प्रिंस्पल कि Magnetic Resonance Imaging के लिए आपके पास कोई चीज ऐसी होनी चाहिए जिसमें थी Electric Charge हो Electric Charge होने से क्या होगा? Electric Field Generate होगा और Electric Field जहां पर होता है वहाँ पर क्या जाता है? Magnetic Field Generate हो जाता है ठीक है? यह जी जी पता है? पहरे से पता हैं कि Electric Field जहां पर है वहाँ तो Electric Charge Magnetic Resonance Imaging किसकी करके है? Body की कर रहे है Human Body की कर रहे है ठीक है? Imaging किसकी हो रहे है? इसके तुरू? Human Body की हो रहे है तो Human Body में कोई ऐसा Particle होना चाहिए जिसमें क्या हो? Electric Charge को Human Body में कोई Particle ऐसा होना चाहिए जिसमें की Electric Charge को तो इसके रहे हम क्या करेंगे? इसके रहे हम देखेंगे Atom को इसके रहे क्या देखेंगे? Atom Atom का सेंडर जो है Nucleus Nucleus पर क्या है? Protons जो की Positively Charge है और Neutrons है जिते कोई Charge नहीं होता है ठीक है? Nucleus पर है आपका Protons और Neutrons अब Protons की एक Special Characteristic होती है कि Protons अपने Axis पर Revolve करता है Wobble करता है या फिर Precision करता है Electron जो अपने Axis पर Move कर रहा है लट्टू की तरह उसको क्या बोलते है? Revolution या फिर Wobble कर रहा है या फिर क्या कर रहा है? Precision कर रहा है इसके गोल-गोल भूनने से किसके Protons के अपने Axis पर Revolve करने से या Wobble करने से क्या जो रहा है? Electric Charge Generate होता है क्या जो रहा है? Electric Charge Generate हो रहा है जिस वज़े से क्या बढ़ रहा है? Electric Regenerate कर रहा है ठीक है? और हम क्या करते है Body को जब External Magnetic Field में ले जाती है तो सांगी सांग क्या Generate हो जाता है? Magnetic Field भी Generate हो जाता है साही है? तो हम Body में क्या ले रहे है? Protons को ले रहे हैं Protons को ठीक है? इन Protons में क्या है? Spin है इन Protons में क्या है? Spin है Spin मत्तकी अपने एक्सिस पर जट्टू की तरह चारा ओ घूमना जैसे कौन गुंता है? Planets गूंते हैं अपने एक्सिस पर ठीक है? तो ऐसे ही Protons भी मूफ कर रहे हैं इनके इस गूमने को इनके इस Spin को क्या बोते हैं? Warble भी बोते हैं Warble भी बोते हैं या फिर Precession भी बोते हैं ठीक है? Warbling भी कहते है Precession भी बोला जाता है इतनी की चीज़े समझ में आएं? ठीक है अब क्या हो रहा है? हम क्या करते हैं? Protons Body में Protons कहां पर हैं सबसेश जाना? Water में Body में Water कितना परसंट है? 70 से 75 के पीच में 13% Water Body में है Human Body में ठीक है? उसमें से Protons के हैं है? Hydrogen Hydrogen Positivity Charger है इसका हम तक हो क्या है? Proton ठीक है? तो अब ये सारे के सारे Protons अब हमने क्या किया? ये जो Protons है ये इधर उधर को बचाट की कोई Direction नहीं ये Move करने की डवद हो किसी कोई एफिट से Direction नहीं है कोई Proton इधर को Move कर रहा है कोई की गर्भू कर रहा है मगली Fix direction नहीं है ठीक है? कोई बी Fix direction नहीं है Direction फिक्स होनी की वज़ए से Electry Charge आ रहा है इसका है? कैसे आहेगा? Electry Charge होने के लिए Direction भी खिक्स होनी चाहिए सकति तो कोई Elektry Charge नहीं है क्यों? क्योंकि protons की direction fix नहीं है आम क्या तरहिए हम इन protons को क्या तरहिए एक external magnetic field में रभ देगे ठीक है external magnetic field इसमें रखा किसे एक proton proton को रखा तो जो अभी तरीके से दिखने में थे यह protons यह सारे के सारे क्या कोशिश करें कि हम पहले लिए एलाइंड हूँ जड़े आप इनमें क्या है आप देख रहे हो वॉब्लिंग भी है ठीक है मूब भी कर रहा है चार्ज यहां क्या है इनके अंदर और जब इनको हमने external magnetic field में रखा तो इनमें क्या generated हो गया साथ magnetic field भी generate हो चुका है जैसे एक सब्सक्राइब में रखा तो इनमें क्या हुआ magnetic field generate हो गया तो सारी के सारी यह जो protons है यह क्या करेंगे कुछ protons जो low energy के हुए low energy ठीक है कुछ होंगे low energy और कुछ होंगे जो extra energy gain कर देंगे excellent energy field में रखाना ज्यादा हो गया तो गया हो गया है anti parallel aligned हो गया है कुछ parallel align हो गया protons कुछ anti parallel align हो गया ठीक है यह है low energy level सही है जिन्होंगे extra energy gain कर देंगी वो कहां चले गया है high energy level पर चलेगे high energy level पर चलेगे जो parallel है वो low energy level पर है जो anti parallel है वो high energy level पर है तो अब क्या हो रहा है अब क्या हो रहा है ये दूसरे क्या करते रहे है कट कर देंगे, माइनस हो जाता है, ठीक है, ये माइनस हो जाता है, तो अब कितना बच्छा, केवल इक की पैलर luck 好, केवल एब एक प्रोटॉन्थी पैलर luckches, ठीक है, ये के वर कुछी प्रोटॉन्थी वार नहीं है, ये हमानी बाड़ी में कितने हैं, 75% water है, तो इतने सारी protons की बात होगी, ठीक है, तो ये number केबल 4 ये 3 की बात नहीं हो रहे हैं, ये कई सारे numbers, ठीक है, तो anti-parallel और parallel ये जुस्त को minus कर देंगे, ये आप भी पढ़ा था, ठीक है, पैलल ही पढ़ा है, उसमें से आप क्या हुआ, केबल कुछी protons मची जोटी क्या है, parallel alignment, बाकी समय जुसको क्या कर दिया, ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम radio frequency pulse देते हैं, क्या रहेंगे, radio frequency pulse, radio frequency pulse देंगे से, क्या होगा, जो parallel ले, जो parallel ले, अब हो क्या करेंगे, extra energy को gain करेंगे, तो वो क्या करेंगे, extra energy को gain करेंगे, और क्या होगा, anti parallel चले जाएंगे, यह क्या होगा, radio frequency pulse को gain क्या, और क्या होगा है, anti parallel align होगे, मतलब, longing union थे, alignment क्या था, longing union था, और जैसे ही radio frequency pulse देंगे, यह anti parallel, बदक भी, transversely align होगे, समझ रहे हो, अभी तर, ऐसे ऐसे wobble हो रहे हैं, यह लटकू की तो रहा हो, इस तरीके से गुख मेंगे, एक्सिस यह था, जब extra energy gain करी, तो एक्सिस इंका कहां चले गया, transversely चले गया, इस तरीके से, यह हुआ, अब कहां चले गया, इस तरीके से, transversely चले गया, ठीक है, तो longitudinal और transversely कैसे गया, आयस वाज में, यह नहीं जा रहा है, यह हो करके यह नहीं जा रहा है, यह है, इतनी energy gain करी है, यह transversely move करें, सही है, अब इस तरीके कहां चले, तो यह कपकी से जह है, जब के आपकी क्या दिखी, रेडियो, फिक्मेंसी, फाल्स, सही है, तो यह है, इसमें क्या हो रहा है, जो लॉंगी टूडीनल थे, ठीक है, लॉंगी, टूडीनली, अरेंच थे कौर, प्रोडॉन्स, प्रोडॉन्स, वो क्या हुए आप, transversely move करें रहें, ठीक है, इस तरीके से béla, transversely move करें, सही है, इसे सही क्या दिखक क्या आता है, T1 और T2 relaxation time दिखक क्या है, क्या T1, T2 relaxation time अभी क्या हो रहा है अभी magnetisation हुआ ती 27श घ्री बास देने से पहले क्या हुआ जो आपके प्रोटॉंस बिखरे वेद victim जो प्रोटॉंस बिखरे वेदिक तरी के से वो क्या हुए align हुए ठीक है? एलाइन हो गए पहले एलाइन हो गए मतब्ली में क्या आया? Transverse Longitudinal Magnetization क्या आया हैं में? Longitudinal Magnetization क्या आया हैं में? Longitudinal Magnetization आया हैं ठीक है? यह सब यह cut-put करके फिर हिस्तरिकी से बना था हूँ हो गए के सारे के सारे? ठीक है? और जब हमने इसको क्या किया था? Radio Frequency RF Pulse भी थी तो यह क्या हुए थे? यह क्या हुए थे? Anti-parallel चले रहे थे? Anti-parallel चले रहे थे? ठीक है? LB पर चले रहे थे? और जब हम यहाँ देखेंगे तो मतलब यह longi जोटी नंसी कहां आगे थे? Transverse ली आगे Anti-parallel मतलब की Transverse ली आगे Called Protons ठीक है? तो इसको हम क्या बोहेंगे? Transverse Magnetization यह words important है Transverse Magnetization ठीक है? जब पैलल एलाइन है External Magnetism के ठीक है? तो उससे में क्या है? Longitudinal Magnetization है यह radio frequency pulse लेके से पहले की process है जब वो longitudinal magnetize गो रहे कौन? Protons ठीक है? और जब हमने radio frequency pulse ली तो Protons क्या हुए? Anti-parallel चले गए Anti-parallel चले गए बत्ता हुए क्या आ गया? Transverse Magnetization आ चुपा है बत्ता हुए क्या हुए क्या है